हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel BLF education hub पर। दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे और अपनी पढ़ाई मेहनत से जारी रखे हुए होंगे। <clears throat> दोस्तों, आज पढ़ेंगे हम सर्वसमिकाएँ का पार्ट इलेवन। इससे पहले हमने सर्वसमिकाएँ लगभग समाप्त कर ली थी, जिसके हमने दस पार्ट पढ़ लिए हैं। अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो मेरे channel BLF education hub पर सर्च करके वो वीडियो ज़रूर देख लें, तभी आपको ये पार्ट सही समझ में आएगा। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लास्ट में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सकें। और वीडियो ज़्यादा ज़्यादा लाइक शेयर करना ना भूलें, जिससे हमें और ज़्यादा मैथ, साइंस और इंग्लिश की वीडियो बनाने का मोटिवेशन प्राप्त हो। जितने आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, उतने ही ज़्यादा आपके लिए जल्दी जल्दी वीडियो बनाई जाएंगी। <clears throat> तो शुरू करते हैं। जैसे हमारे पास इस तरह से क्वेश्चन है आज, जैसे x by three plus y by five का whole cube minus x by three minus y by five का होल क्यूब, एक बार प्लस में एक बार माइनस में, या यहाँ पे इस टाइप क्वेश्चन है। ये तीन क्वेश्चन मैंने एक ही प्रकार के लिखे हुए हैं। इसमें से एक क्वेश्चन मैं फर्स्ट वाला मैं कर रहा हूँ और बाकी दो की आपको प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे इतना ही अच्छा आपका ज़्यादा मैथ हो जाएगा। क्योंकि मैथ जो है वो प्रैक्टिस से है, जितनी ज़्यादा हम प्रैक्टिस करते हैं इतने ही ज़्यादा हमारा मैथ सबसे स्ट्रॉन्ग होता है। तो सबसे पहले हमें यहाँ दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर x by three plus y by five का होल क्यूब है, जो कि हमारी सर्वसमिका है, जो ए प्लस बी की होल क्यूब है। अब इसमें यही सर्वसमिका क्यों लगेगी, क्योंकि बीच में प्लस और ऊपर क्यूब यानी ऊपर घात तीन सिर्फ इसी सर्वसमिका में है। बाकी सब दूसरे जो हमारे पास फॉर्मूलाज हैं, जैसे ए माइनस बी के होल क्यूब है, ए प्लस बी का whole square, A minus B का whole square, A square minus B square है, तो उनमें सब में हमें यही इसमें अप्लाई करने के लिए, क्योंकि इसमें ही प्लस और ऊपर होल क्यूब आ रहा है, तो हम सबसे पहले लिख देंगे इसे ए की क्यूब प्लस बी की cube plus three A B और ब्रैकेट में ए प्लस बी। अब यहाँ देखा हमने, यहाँ पर ये समीकरण एक मान लिया हमने, उसके बाद दूसरा समीकरण देखी हमने, तो यहाँ पर हमने ये देखा, चाहे तो पहले आप इसकी मल्टीप्लाई कर लें अंदर, उसके बाद मान लें ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब प्लस का, जब मैं थ्री ए बी की मल्टीप्लाई ए में करूँगा तो थ्री तो ऐसे ही रहेगा, ए की ए में मल्टीप्लाई हो जाएगी, हो जाएगा ए स्क्वायर और बी ऐसे आ जाएगा यहाँ पर। उसके बाद थ्री ए बी की फिर बी में करेंगे, क्योंकि पहले इसकी इसमें फिर इसकी इसमें, क्योंकि दोनों की मल्टीप्लाई में लिखा हुआ है ये, प्लस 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 हो गया हमारे पास थ्री तो ऐसे ही, ए बी ऐसे ही, इस बार बी की बी में होगी कि बेस सेम होने पर जो हमारी पावर्स हैं वो ऐड हो जाती हैं, यानी कि आधार एक जैसे होने पर गुणा में घातें जुड़ जाती हैं। तो बी की बी में होगी तो बी की घात दो हो जाएगी, क्योंकि एक घात इस पर यहाँ है, एक घात यहाँ है, तो एक और एक जुड़ेंगी तो दो हो जाएगी। जैसे यहाँ पर ए की ए में गुणा हुई तो एक घात ए पे थी, एक ए पे थी, एक ही घात दो हो गई, तो ये हमारी समीकरण फर्स्ट हो गई, हमें इक्वेशन फर्स्ट मान लिया हमने। हमने दूसरा देखा यहाँ पर एक्स बटे तीन माइनस वाई बाई फाइव यानी कि x by three minus y by five के होल क्यूब है तो इसमें हमारा फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है ए माइनस बी के होल क्यूब। सबसे पहला हमारा काम यही है कि हमें ये पहचान करनी कि हमारा कौन सी सर्वसमिका इसमें अप्लाई होगी। तो सबसे पहले हम लिखेंगे इसे ए की क्यूब माइनस बी की cube minus three A B और ब्रैकेट में ए माइनस बी। ये हमारा ए माइनस बी के होल क्यूब का फॉर्मूला होता है। तो इसे हम ए की क्यूब माइनस बी की क्यूब इसकी मल्टीप्लाई कर लेंगे अंदर, माइनस प्लस माइनस थ्री तो ऐसे ही रहेगा, ए की ए में ए की स्क्वायर हो जाएगा ए का, क्योंकि एक घात इस पर एक घात इस पर गुणा में घात जुड़ जाएंगी, और बी ऐसे ही। अब माइनस माइनस प्लस थ्री ऐसे ही, ए ऐसे ही, क्योंकि इस बार बी की सिर्फ बी में होगी तो बी स्क्वायर। ये हमारी इक्वेशन टू हो गई। अब हम ये देखेंगे कि जो हमारी ये पहला फॉर्मूला है और दूसरा फॉर्मूला है उसके बीच में प्लस है या माइनस है। अगर बीच में माइनस है तो हम इक्वेशन फर्स्ट में से इक्वेशन सेकंड को माइनस करेंगे, यानी कि समीकरण एक में समीकरण दो घटाने पर लिखेंगे। अगर बीच में प्लस होता तो हम समीकरण एक में समीकरण दो को जोड़ने पर लिखते। तो फिलहाल यहाँ पर हमारा उल्टा है, यानी कि इसमें हम समीकरण एक में से समीकरण एक से समीकरण दो को घटाने पर हमने एक में ही से दो को क्यों घटाया, क्योंकि हमारे पास ये है कि प्लस पहले वाला प्लस है, यानी कि प्लस वाले में से प्लस वाले फॉर्मूले में से हमें माइनस वाले को घटाना, क्योंकि माइनस वाला बाद में लिखा हुआ है माइनस के बाद, तो प्लस वाला पहले है तो जो पहले है उसमें से घटाएंगे हम बाद वाले को। तो हमने घटाया तो इधर वाला तो इधर वाला में से घटेगा, यानी कि ए प्लस बी की होल क्यूब में से घटेगा ए माइनस बी की whole cube is equal to, पहले आप ये लिख देंगे पूरी हम इक्वेशन, ए की क्यूब प्लस बी की cube plus three A square B और plus three A B square, और उसके बाद माइनस घटा रहे हैं हम इसे। जब घटाते हैं हम तो चिन्ह बदल जाते हैं। फिलहाल मैं चलो ऐसे लिख रहा हूँ, अगले वाली लाइन में लिख दूंगा मैं ए की क्यूब माइनस बी की cube minus three A square B और plus three A B square, ये हो गया। अब इसे तो सेम इसे ऐसे रहने दें हम, पहले इसे सोल्व कर लें, ए की क्यूब प्लस बी की cube plus three A square B plus three A B square. जब मैं माइनस के अंदर मल्टीप्लाई करूँगा, या तो हम कहीं से माइनस कॉमन लें या माइनस के अंदर मल्टीप्लाई करें, तो अंदर के चिन्ह चेंज हो जाते हैं सारे के सारे। तो ये प्लस है तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा ए की क्यूब, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा बी की क्यूब, और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा थ्री ए स्क्वायर बी, और माइनस प्लस माइनस हो जाएगा थ्री ए बी स्क्वायर। तो ये हमारे पास आ गया। अब देखते हैं हम जो चीज़ सेम है वो कैंसिल हो जाएगी, जैसे ए की क्यूब प्लस का है और ए की क्यूब ही माइनस का है, तो ये कैंसिल हो जाएंगी। दो चीज़ प्लस माइनस में प्लस माइनस की हों और दोनों सेम हों तो वो हमारे से कैंसिल हो जाती है। हमारे बात ध्यान रखनी है।
उसके बाद देखते हैं हम, जैसे थ्री ए बी स्क्वायर है, थ्री ए बी स्क्वायर है, ये कैंसिल हो जाएगा हमारे पास। अब हमारे पास क्या बचा, एक तो बी की क्यूब बचा और यहाँ बी क्यूब, तो इसका मतलब एक बी क्यूब एक ही बी क्यूब हो गई हमारे पास दो बी की क्यूब। उसके बाद थ्री ए स्क्वायर बी और थ्री ए स्क्वायर बी, तो हमारे पास हो गए सिक्स ए स्क्वायर बी। ये हमारे पास बचा, एक तो B cube B cube two B cube हो गए, क्योंकि दोनों प्लस के हों तब भी जुड़ जाते हैं वो, दोनों माइनस के हों तब भी जुड़ जाते हैं। तो प्लस का three A square B plus का three A square B plus का सिक्स ए स्क्वायर बी आ गया। इसका मतलब हमारा ये फॉर्मूला अब जो बना है ए प्लस बी की cube minus A minus B cube, ये आ गया। अब हमें ये यहाँ पे ये ध्यान रखने वाली बात है कि हम अब ये देखेंगे कि हमारा ए और बी के मान क्या हैं। तो सबसे पहले किसी भी सवाल में पहले जो वैल्यू होती है वो ए की होती है हमेशा। तो ए इज इक्वल टू हमारे पास यहाँ पर है एक्स बाई थ्री और बी इक्वल टू है हमारे पास वाई बाई फाइव। अब रख दीजिए इस सवाल को सोल्व करने के लिए सबसे पहले ये था हमारा, तो हमें रखेंगे ए की जगह x by three plus B की जगह वाई बाई फाइव की होल क्यूब माइनस का निशान ये रहा A x by three minus B y by five की whole cube is equal to two B की क्यूब। टू बी का मतलब है दो गुणा, क्योंकि जब दो के बीच में कोई निशान नहीं होता, दो संख्याओं के बीच में, दो चीज़ों के बीच में, तो वहाँ पर गुणा का निशान होता है, यानी कि मल्टीप्लाई साइन होता है। तो यहाँ पर गुणा का निशान है। बी की जगह क्या है हमारे पास, तो बी की वैल्यू है हमारे पास वाई बाई फाइव की होल क्यूब हो जाएगी, प्लस का निशान सिक्स मल्टीप्लाई ए की वैल्यू कितनी है हमारे पास एक्स बाई थ्री का होल स्क्वायर है, और फिर गुणा में बी, बी यानी कि वाई बाई फाइव है हमारे पास। इसे हम सोल्व कर लेंगे कि इसकी वैल्यू चाहिए हमें, यही पूछा था कि इसका मान कितना है, यानी कि ये सोल्व करके कितना आएगा, तो इसे सोल्व करके हमें ये लेकर आना है। तो फिलहाल दो गुणा वाई बाई फाइव की होल क्यूब का मतलब है कि इसे तीन बार गुणा में लिखेंगे, y by five into y by five into y by five, जिसके ऊपर जितनी घात होती है उसे हम इतनी बार गुणा में लिखते हैं, ये बात हमें ध्यान रखनी है। वाई बटे पाँच के ऊपर तीन घात थी तो तीन बार मैंने गुणा में लिखा इसे। उसके बाद plus six into x by three और इंटू एक्स बाई थ्री, क्योंकि इसके एक्स बाई ऊपर, एक्स बाई थ्री के ऊपर टू घात है यानी टू पावर है, तो उसे हम टू टाइम लिखेंगे, दो बार लिखेंगे इंटू वाई बाई फाइव। तो यहाँ देखा हमने तीन से तीन दूनी छः कट रहा है यहाँ पर, और तो कुछ नहीं कट रहा। तो अब जब नहीं कट रहा तो गुणा कर लीजिए, दो वाई की वाई में तो एक घात ये, एक घात ये, एक घात ये, आधार एक जैसे होने पर गुणा में घात जुड़ जाएंगी, क्योंकि आधार इसे कहते हैं जिसके ऊपर घात चढ़ी होती है, और ये घातांक है हमारा। तो वाई की घात हो जाएगी तीन और नीचे पाँच पंजे पच्चीस और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, यानी कि फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव प्लस यहाँ पर टू एक्स स्क्वायर वाई और नीचे थ्री फाइव सा फिफ्टीन। तो एक बार फिर देख लीजिए यहाँ से दो ऐसे ही रहा, वाई बटे पाँच की घात तीन का मतलब है वाई बटे पाँच को तीन बार गुणा में लिखो, लिख दिया हमने, प्लस छः गुणा एक्स बाई थ्री की होल स्क्वायर का मतलब है x by three into x by three, जिसके ऊपर जितनी घात है उसे हम इतनी बार पहले गुणा में लिखेंगे, लिख दिया हमने। उसके बाद ये कैंसिल हो रहा था तीन से, क्योंकि मल्टीप्लाई में ऊपर नीचे कैंसिल हो जाते हैं, थ्री टू सा सिक्स हो गया। अब बस इनकी मल्टीप्लाई के लिए टू तो ऐसे ही यहाँ पर वाई के वन, वाई के वन, वाई के वन, आधार एक जैसे हैं, यानी कि बेस सेम, सबका बेस वाई है और ऊपर घात जुड़ जाएगी तो एक दो तीन घात हो जाएगी, नीचे पाँच पंजे पच्चीस और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस हो जाएगा, प्लस टू एक्स की एक्स में एक्स स्क्वायर की एक घात इस पर एक घात इस पर एक्स की घात दो और वाई ऐसे यहाँ पर नीचे तीन पंजे पंद्रह हो जाएगा हमारे पास। तो हमारा जो इसका आंसर आया है फाइनल वो है हमारा ये answer x x by three plus y by five की whole cube minus x by three minus y by five की होल क्यूब का आंसर है हमारा पास, ये हमारा फाइनल आंसर है। तो इस टाइप से आपके दो क्वेश्चन करने हैं, जैसे इसमें ये है बिल्कुल सेम, हमें सबसे पहले यही करना है, ए प्लस बी के whole cube a minus b के होल क्यूब, लास्ट तक ये आ जाएगा हमारा फॉर्मूला बन के। बस इस फॉर्मूले में बी की जगह हमें जेड बटे तीन रखना है और ए की जगह रखना है हमें वाई बटे दो। ये वाला क्वेश्चन, इसमें हमें यहाँ पे ये बात ध्यान रखनी है कि पहले हमें ए माइनस बी के होल क्यूब खोलना है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे पहले माइनस का दे रखा है तो माइनस का फॉर्मूला पहले लगेगा, ये वाला फॉर्मूला पहले और ये बाद में, तब हम इसमें से इसे घटाएंगे। चाहे आप इसे कर लिख लीजिए पहले, तो हम दो में से, और सबसे ये दो ये बात ध्यान रखनी है हमें कि इसमें प्लस आ रहा है तो इसका मतलब दोनों को हमें जोड़ना है, समीकरण एक को समीकरण दो में जोड़ना है, क्योंकि यहाँ पर प्लस का निशान है। तो हम समीकरण एक में समीकरण दो को जोड़ के लिखेंगे तो इसका फॉर्मूला अलग बनेगा। दूसरे क्वेश्चन के लिए तो यही यूज हो जाएगा ये फॉर्मूला ही, लेकिन तीसरे क्वेश्चन के लिए फॉर्मूला अलग बनेगा। पहले हम ए माइनस बी के होल क्यूब खोलेंगे, समीकरण एक लिख देंगे, फिर ए प्लस बी के होल क्यूब खोलेंगे, समीकरण दो लिख देंगे, फिर समीकरण एक में समीकरण दो को हम जोड़ के तब प्राप्त करेंगे कि हमारा नया फॉर्मूला क्या बनेगा। उस फॉर्मूले में हम ए की जगह एक्स बाई फाइव और बी की जगह वाई बाई टू पुट करेंगे, उसके बाद हम आंसर फाइंड करेंगे अपना। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और ऐसी ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।